नमस्कार, मैं पूजा यादव और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV और लेकर हाजिर हूं आपके लिए देश प्रदेश की बड़ी खबरें। चलिए नजर डालते हैं ताजा हेडलाइंस पर। कोरोना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बड़ी पहल, सार्क राष्ट्र प्रमुखों के सामने रखा वीडियो चैट में बातचीत का प्रस्ताव। यूपी में कोरोना वायरस महामारी घोषित, 22 मार्च तक सभी स्कूल कॉलेज बंद। फारूक अब्दुल्ला की नजरबंदी खत्म करने का आदेश, 6 महीने बाद होगी रिहा। ग्रेटर नोएडा की एक कंपनी का कर्मचारी मिला कोरोना संक्रमित, निगरानी में 700 कर्मचारी। उन्नाव रेप केस पीड़िता के पिता मर्डर मामले में कुलदीप सिंह सेंगर को 10 साल की सजा। कोरोना वायरस 2 हफ्ते के लिए टला आईपीएल 2020, अप्रैल 15 से होंगे मैच। हरियाणा की 3 राज्यसभा सीटों के लिए congress के दीपेंद्र और भाजपा के दुष्यंत कुमार गौतम और रामचंद्र जांगड़ा ने भरा नामांकन। गुरदासपुर के नजदीक पुल से गिरी यात्री बस, एक की मौत और 18 घायल। अब खबरें विस्तार से। मोदी ने अपनी वर्ल्ड लीडर की छवि के मुताबिक दक्षिण एशियाई देशों के संगठन सार्क में शामिल देशों में आह्वान किया है कि सभी 8 राष्ट्राध्यक्ष वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोरोना के खिलाफ साझी लड़ाई पर चर्चा करें। योगी सरकार ने कोरोना को महामारी घोषित करते हुए सभी स्कूल कॉलेज 22 मार्च तक बंद करने का आदेश जारी किया है। अधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री yogiadityanath ने बैठक में यह फैसला लिया है। इस फैसले पर 20 मार्च को समीक्षा होगी, जिसके बाद आगे का फैसला लिया जाएगा। आखिरकार 6 महीने बाद जम्मू कश्मीर सरकार ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला की नजरबंदी खत्म करने का फैसला लिया है। बता दें कि फारूक अब्दुल्ला को Jammu Kashmir public safety act 1978 के तहत नजरबंद किया गया था। जम्मू कश्मीर के प्रमुख सचिव योजना रोहित कंसाल ने अपने ट्विटर हैंडल पर फारूक अब्दुल्ला की हिरासत खत्म करने को लेकर आदेश की कॉपी शेयर की। दिल्ली में रहने वाले और ग्रोना के एक कंपनी में काम करने वाले व्यक्ति में कोविड 19 के लक्षण पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके बाद से स्वास्थ्य विभाग ने उस कंपनी के सभी कर्मचारियों को सर्विलांस पर रखा है। 26 मार्च को होने जा रहे राज्यसभा चुनावों के लिए हरियाणा की 3 सीटों में से एक सीट से congress के दीपेंद्र हुड्डा और भाजपा से दुष्यंत कुमार गौतम और रामचंद्र जांगड़ा ने नामांकन भरा। धारीवाल कस्बे के पास एक निजी टूरिस्ट बस पुल से नीचे गिर गई। इससे एक यात्री की मौत हो गई और करीब 18 यात्री घायल हो गए। घायलों में कई की हालत गंभीर है और कुछ के हाथ पैर कट गए। हादसा अमृतसर जीटी रोड पर हुआ। अब तक के लिए इतना ही। फिर लौटूंगी आपके लिए देश प्रदेश की कुछ बड़ी खबरें लेकर और देखते रहिए Arth Parkash TV.
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।